तीस पैंतीस दिन में आपको चालू हो जाएगी स्टार्टिंग। पर एकड़ चौंतीस से पैंतीस टन माल निकला।
नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ मस्त होंगे। दोस्तों, आप जो मेरे पीछे देख रहे हैं ये खीरे की फसल है और ये खीरे की फसल हमारी नहीं है। हम आज इस वीडियो पर एक ऐसे किसान से आपको मिलाने वाले हैं जो कि लगभग बीस एकड़ के रकबे पर खीरे की खेती को करते हैं और अपने आप में एक सफल किसान हैं। खीरे पर अच्छा खासा मुनाफा भी कमा रहे हैं। हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो बीस एकड़ की खेती खीरे की इतने लंबे स्तर पर कैसे कर पाते हैं, क्या राज है उनकी सफलता का। हम अधिकतर इस चैनल पर आपको हमारे जो भी अनुभव हैं खेती संबंधी हम आपको देते रहते हैं। हमने सोचा क्यों नहीं एक ऐसे सफल किसान से मिलाया जाए जो कि खेती पर अच्छा अनुभव रखते हों और सफल किसान हो और आपको ऐसी जानकारी दे सकें जो कि आपको आज से पहले कभी नहीं मिल पाई। क्योंकि बीस एकड़ पर खीरे की खेती करना कोई आसान काम नहीं है और उसको मैनेज करना भी कोई आसान काम नहीं है। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। यह आपका अपना चैनल है। इस चैनल पर जो भी जानकारी आपको दी जाती है यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब। चलिए हम सबसे पहले किसान भाई का परिचय लेते हैं, इसके बाद उनसे हम जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले हम किसान भाई का परिचय लेते हैं। आप भाई साहब अपना परिचय दें।
जी, मेरा नाम आरिफ खान है, ग्राम हरी, तहसील बरघाट, जिला सिवनी, मध्य प्रदेश।
अभी आप किन किन सब्जियों की खेती कर रहे हैं?
अभी तो वर्तमान में पूरी अपने पास ककड़ी है, खीरा वो टोला आगे पीछे मिला के पच्चीस एकड़ में है।
कितने एकड़ पर है लगभग? पच्चीस एकड़ पर।
जी जी,
अच्छा, रनिंग कंडीशन मतलब अभी जैसे कुछ आते निकलते जाती हैं और कुछ अपनी समाप्ति होती जाती है।
रनिंग कंडीशन, हाँ कुछ समाप्त हुई। जी
अधिकतर हमने देखा है कि लगभग किसान जो है दो एकड़ पाँच एकड़ पर खेती करते हैं खीरे की खासकर, लेकिन ये एक ऐसे सफल किसान हैं जो कि पच्चीस एकड़ पर सिर्फ खीरे की खेती करते हैं।
जी जी।
अच्छा, इसके अलावा भी आप दूसरी सब्जियां करते होंगे?
फिर इसके बाद में जैसा ये अगस्त से फिर भी टमाटर है, शिमला मिर्च है, मिर्च वगैरह ये जी जी।
अच्छा, ये करते हैं। यानी सबसे पहले आप खीरे को लेंगे।
जैसा अपन ने प्लाट बनाया अभी जैसा, उसके बाद एक एक फसल सब खीरे की निकाल लेते हैं, उसके बाद फिर अपना
हाँ हाँ, तो इससे फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो अगली फसल, जो बड़ी फसल है, उसमें थोड़ा सा पैसा हमें इसमें मिल जाता है।
जी जी पैसा मिल जाता है।
जो कि मैं आपको अधिकतर वीडियो में बताते रहता हूं कि आप जो भी लंबी फसल लेने वाले हों, खासकर जैसे टमाटर है जिस पर ज़्यादा लागत लगती हो, मिर्च है, इन पर यदि हम छोटी फसलें जैसे खीरा अगर लेते हैं तो हमें थोड़ा सा बेनिफिट हो जाता है और समय भी बच जाता है।
जी जी,
जैसे अधिकतर अपने एरिया पर अगस्त के महीने में टीपी की जाती है है ना, तो अगस्त तक हमारी ये फसल निकल के तैयार हो जाती है।
हाँ अगस्त में, हाँ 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 बिल्कुल, तो उसमें जाते हैं।
दो पैसे इसमें बचते हैं तो वही पैसे हमारे उस पर काम पड़ जाते हैं। तो अभी आप जैसे पच्चीस एकड़ पर खेती कर रहे हैं, तो खीरे की खेती पर इतने लंबे स्तर पर जब आप काम करते हैं तो आपको कुछ समस्याएं, क्या क्या समस्याएं आती हैं अधिकतर, आप किसान भाई को बता सकें तो?
जी जी। हाँ, ज़्यादातर मतलब बीमारी में ले लें।
बीमारी में, हाँ
हाँ, बीमारी में तो ये वाइट फ्लाई थ्रिप्स है, इसी का ही ज़्यादा अटैक गर्मी में रहता है।
हाँ, और डाउनी मिल्ड्यू, पाउडर मिल्ड्यू,
हाँ, ये अब जैसा अब ये पानी मौसम ठंडा गर्म हो रहा है, हाँ इसमें भी ये भी दिक्कत आती है उमस के समय में।
हाँ, खासकर उमस के समय में, है ना, जब बरसात या तो आती है अचानक आ जाती है, फिर धूप निकल जाती है।
स्टार्टिंग, हाँ
तो ऐसे समय पर खासकर खीरे की खेती पर सबसे ज़्यादा डाउनी मिल्ड्यू की समस्या आती है।
ज़्यादा, हाँ
इस पे इसमें क्या क्या लेते हैं हम डाउनी मिल्ड्यू पर?
सभी वैसे चला रहा है अपन, वो मेरी वन वगैरह है, इंडेक्स है, फिर सन प्रो हो गया अपना, और जो भी ऐसी बहुत सारी दवाई जो अपना नाम
अच्छा अच्छा, मतलब रेगुलर मेरे हिसाब से चार से पाँच दिनों पर अंतराल पर एक स्प्रे अपने को करना पड़ता है।
स्प्रे करते ही रह। जी जी।
एक समस्या इसमें फल मक्खी की आती है, खासकर फल मक्खी के लिए आप क्या करते हैं?
फल मक्खी के ज़्यादा लीफ माइनर वाली
हाँ, लीफ माइनर, वो जो अपना फलों पर होल कर देती है ना, वो फल सड़ जाता अपना।
फल, अभी वो शिकायत नहीं आती, गर्मी में नहीं आ रही है वो, अब बारिश में आज जैसे ये होगा जब आएगी ये।
अच्छा, गर्मी पर नहीं आएगी, अब अब आएगी।
हाँ तो तो अब जब तक कि अपनी खीरा समाप्ति हो जाती है।
अच्छा, उसके लिए अपना अधिकतर क्या करते हैं? अच्छा <laughs> इसके लिए मैं आपको बता दूं कि अधिकतर फ्रूट फ्लाई जो भी समस्या आती है जहाँ पर भी, खासकर लौकी में, करेले पर, गिलकी पर और एक खीरे पर, इन पर रासायनिक नियंत्रण तो हम करते ही हैं, लेकिन साथ में अगर ट्रैप का इस्तेमाल आपने किया कभी इसके लिए?
जी नहीं किए, नहीं किए, नहीं किए।
नहीं किया। ट्रैप का इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको ये,
इसके पहले भी हाँ आपकी वीडियो देखा तो उसमें भी आपने बताया कि, लेकिन वो हर बार सोचता है आदमी कि करेंगे करेंगे, लेकिन कर नहीं पाएंगे अपन ने।
हाँ हाँ <laughs> लेकिन मैं आपको बता दूं कि उसका जो खर्चा है सिर्फ अस्सी रुपये से लेकर सौ रुपये तक एक हमारा ट्रैप आता है और लगभग एक एकड़ पर दस हमें ट्रैप लगाने होते हैं। तो जो मक्खी है वो वहाँ पर अट्रैक्ट हो जाती है और मर जाती है वो। तो ये समस्याएं पहले ही नहीं आती हैं। खासकर इसे तब लगाएं हम जबकि हमारे छोटे फल हों, माने फ्लावर दिखने लगे और हम इसे लगा दें तो ये ज़्यादा कारगर होता है, बजाय इसके कि जब कोई रोग आ जाए उसके बाद।
पान हाँ जब इसी टाइम हम्म
पच्चीस एकड़ पर आप खीरे की खेती कर रहे हैं तो लगभग एवरेज उत्पादन क्या रहता है खीरे का
अब दो सौ ढाई सौ दो सौ हाँ क्विंटल।
क्विंटल में? क्विंटल में।
जी जी।
और जैसे ये वैरायटी कौन कौन सी लगाई आपने?
अभी तो इस बार ये है कि मालनी सेमिनस की मालनी है और वी एन आर की क्रिस, दो ही वेराइटी।
अच्छा, वी एन आई की दो ही वैरायटी लगाई। दोनों वैरायटी में अगर देखें डिफरेंस तो कौन सा अच्छा लगता है आपको?
ये वी एन आर की क्रिस ज़्यादा जी हाँ, अभी के मौसम के हिसाब से।
वी एन आई की क्रस अभी के हिसाब से। अच्छा, मालिनी मतलब किस मौसम के लिए है?
जी हाँ, मौसम ये ठंड के मौसम के लिए, ठंड के लिए क्रिस सदाबहार है, मतलब कभी बारह महीने इसको अपन कभी भी लगा लो।
अच्छा, ठंड के लिए ये है, लेकिन क्रस सदाबहार है, कभी भी लगा लो, कभी भी लगा लो। अच्छा, एक चीज़ और है कि जैसे उत्पादन तो हमने दो सौ ढाई सौ को ले लिया, लेकिन अगर हम देखें फर्स्ट इसकी हार्वेस्टिंग कब तोड़ाई करते हैं, जैसे आप लगाए, हमने सीड लगाया मान लीजिए, तो कितने दिनों के बाद तोड़ाई इसकी चालू हो जाती है हमारी क्रस की?
जी क्रिस की ये तो मतलब बत्तीस पैंतीस दिन में आपको चालू हो जाएगी स्टार्टिंग, बहुत मान ली पैंतालीस दिन है, दस दिन का वैसे डिफरेंस है
मालिनी मतलब दस दिन का वैसे डिफरेंस। खीरे की खेती में सबसे अच्छी खास बात यह है इसकी कि आपको पैंतीस दिनों में आपकी तुड़ाई चालू हो जाती है, यानी पैंतीस दिन आपको सेवा करना है इसकी और इसके बाद आपके पैसे आने चालू हो जाते हैं, है ना।
आना चालू।
आपने पच्चीस एकड़ पर खीरे की खेती की है, तो आप अगर किसान भाई को बताना चाहें कि यार खीरे की खेती पर अगर बरसात के समय पर हम करते हैं, कोई नया किसान है मान लीजिए, तो उसको क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
जी जी।
तो ये स्ट्रक्चर अपना अच्छा मजबूत बना ले, है क्या नहीं।
अच्छा। हम्म हम्म
और ये पौधे की हाइट पूरी माल स्टार्टिंग के पहले पूरी अपने ऊपर तक की आ जाए, ऊपर तक आ जानी,
हम्म हम्म ऊपर तक आ जानी चाहिए, यानी कि पहली तोड़ाई हो रही है उसके पहले ही अपनी इतनी हाइट आ जानी चाहिए।
हाइट आ जाना चाहिए वैसे, है ना।
अच्छा, इसके अलावा बरसात में देखा गया कि फसल जो है एकदम से बढ़वार ले लेती है, तो उसको कंट्रोल करना पड़ता है।
तो वो बारिश, हाँ नाइट्रोजन मतलब कम दें बारिश के समय।
अच्छा, कम दे,
वैसे भी ऑलरेडी पानी गिरता है वो ऊपर का, तो उसमें नाइट्रोजन ज़्यादा ही रहता है, है ना।
हाँ ज़्यादा ही रहता है, तो सावधानी ये है सबसे।
तो नाइट्रोजन बिल्कुल कम देना चाहिए बारिश में।
नहीं, मैंने भी देखा हूँ। देख दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि मैं भी अधिकतर हर साल जो है खीरे की खेती करता हूँ।
जी
तो एक समस्या इसमें जाती है कि जब नाइट्रोजन हम ज़्यादा दे देते हैं इसको मान लो, तो फ्लावर बहुत आते हैं, है ना, लेकिन वो सेट नहीं हो पाते।
जी, फ्लावर बहुत आते हैं, हाँ सेट नहीं हो पाते और सिंगल डंडा भागेगा फिर सीधे से, है ना, ब्रांचेस नहीं निकल पाएंगी सिंगल डंडा,
हाँ, सिंगल डंडा भागेगा फिर उसकी जो ब्रांचेस हैं वो ज़्यादा नहीं है, क्योंकि जब तक ब्रांचेस नहीं आएंगी और जितने ब्रांचेस जितने नोट्स रहेंगे उसी पर हमारे फ्लावर भी आते हैं और उसी पर हमारे फल भी आते हैं।
हाँ उतना ही उत्पादन पे खेल है।
अच्छा, जैसे मान लीजिए पैंतीस दिन में इसकी स्टार्टिंग होगी अपनी खीरे की तोड़ाई की, तो कितने दिनों तक चलती है लगभग ये?
जी जी, तीस दिन मान बस बस जितने, हाँ समाप्त हो जाएगी, जितनी जल्दी स्टार्टिंग है उतनी जल्दी समाप्ति।
बस तीस दिन में ये समाप्त हो जाती है, यानी एवरेजन। अच्छा,
अब जैसे ये मालनी का बताते हैं, अब ये तो हमारा फर्स्ट टाइम लगा हुआ है, ये पैंतालीस दिन हो गए इसको चालू, आज जाके ये स्टार्टिंग हुई है, मतलब आज स्टार्टिंग, आज समझो पहली तोड़ाई है, वो भी बिना पानी, मतलब जो भी सौ पचास पन्नी निकल रही है, अब आपके सामने गाड़ी भी तो भरी रही है।
हम्म हम्म आज स्टार्टिंग हुई। हाँ हाँ सही, हाँ हाँ।
इसका बताते हैं कि ये पैंतालीस दिन तक उधर चलती भी है, पैंतालीस डेढ़ महीने तो लेट तक है थोड़ी, मतलब
अच्छा, चालू भी लेट होती है और चलती भी लेट तक। हम्म हम्म क्रस लेकिन पैंतीस दिन में चालू जाती है और लगभग तीस दिन में समाप्त हो जाती है।
तीस दिन में समाप्त हो जाती है।
बहुत जल्दी तोड़े आते हैं इसके, है ना।
हाँ, और फिर मौसम मौसम का ये भी बता दें कि चालीस पैंतालीस दिन चल जाती है। एक ही बार पिछले साल हमारी चली थी, वो तीन एकड़ के प्लाट में चली थी लंबी, पैंतालीस पचास दिन चली थी, अच्छा माल फेंका था।
हाँ हाँ चली थी। अच्छा, हम्म
और फिर मौसम टेम्परेचर सभी चीज़ का भी रहता है ना इसमें भी।
सही है। अच्छा, ये दो वैरायटी के अलावा आपने कोई वैरायटी लगाई है?
नहीं नहीं, इसके अलावा कुछ नहीं, हम तो हमेशा ज़्यादा क्रेज, नहीं नहीं सॉरी, हाँ लगाए लगाए मारिया मारिया लगाए थे अभी छः एकड़ में।
नहीं लगाई। मारिया नैनम्स की, नैनम्स की है ना, वो कैसी रही?
जी जी, नहीं नहीं उसकी वो तो बहुत सुपर, उसका भी अच्छा हो।
लेकिन समय समय अगर दें
समय वो ये कि उसके लिए भी सर्दी का टाइम है, मतलब अभी दिसंबर जनवरी से मान के चलिए इधर अपन जनवरी फरवरी तक इधर लगा सकते हैं।
सर्दी का है, यानी जनवरी फरवरी, जनवरी फरवरी। अच्छा, दिसंबर तो अपने यहाँ काश्त कर ही नहीं सकते इसको, है ना।
हाँ नहीं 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 कर सकता, हाँ सही।
जनवरी के बाद यदि आपको लगाना है तो मारिया जो है आप लगा सकते हैं। न्यू सीड की आती है, ये बहुत ही बढ़िया वैरायटी है, हमने भी इसे लगा कर देखा है। आप भी लगाना चाहते हैं अगर जनवरी फरवरी के महीने में, तो इसकी शाइनिंग बड़ी गजब की है, है ना, साइज एक साथ है इसका।
शाइनिंग भी और माल भी, साइज भी, सब चीज़ और उसका उत्पादन भी हमको जो मिला है, अभी हमने पहले इसी साल लगाए थे, पिछले साल यहाँ के एक फार्मर है उनने लगाए थे, तो उन्होंने बताया कि यार अच्छा है करके इसका रिजल्ट, तो हमने भी इस बार ठंड में उसको लगाया तो अच्छा रिजल्ट मिला।
हम्म हम्म हम्म
मेरे को लग रहा है लगभग, अब कंफर्म तो नहीं कह सकता, एक टन का हेरफेर होगा, पर एकड़ चौंतीस से पैंतीस टन माल निकला वहाँ।
हम्म हम्म। अच्छा, अब चौंतीस से पैंतीस टन यदि खीरे का उत्पादन निकल रहा है और दस रुपए की भी अगर रेट मिल जाते हैं हमें, तो तीन से साढ़े तीन लाख रुपए आराम से निकल जाते हैं और एक से डेढ़ लाख रुपए खर्चा होगा मेरे हिसाब से ज़्यादा है ना, डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख मान के चल सकते हैं, तो कम से कम एक लाख रुपए तो आदमी कमा ही सकता है इसके।
जी जी जी, लाख रुपए, जी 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 बिल्कुल, हाँ डेढ़ लाख रुपए मतलब, हाँ जी जी बिल्कुल,
और एक लाख रुपए यदि वो टमाटर की खेती के पहले अगर ले लेता है मान लीजिए, तो वो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होगा उसके लिए कि लागत उसकी फ्री हो जाती है।
जी हाँ, प्लस पॉइंट हो, सही है, फ्री हो जाती है।
हमने पहले इसके एक वीडियो बनाया था कि टमाटर के पहले एक ऐसी फसल है जो कि आप लगाते हैं तो आपका टमाटर का जो खर्चा है वो जीरो हो जाता है। आप चाहें तो उसे आई बटन पर देखिए देख सकते हैं और आपको वहाँ पर सारी जानकारी मिल सकती है। टमाटर की खेती के बारे में हम जानकारी दी हुई, आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं, आई बटन पर उसकी लिंक है। आ, भाई साहब, हमने खीरा तो लगा लिया टमाटर के पहले, ऐसा क्या आपने महसूस किया है कि यदि हम खीरे के बाद दूसरी फसल नेक्स्ट फसल लेते हैं, यानी कि उसी बेड पर उसी मल्चिंग पर, तो कोई हमें औसत में कोई दिक्कत जाती है यानी कि उत्पादन में टमाटर के?
हम्म। थोड़ा बहुत ही कहीं नहीं के जैसे मेरे को कभी कभी ऐसा लगता है क्या, मेरे को खुद का मेरा मानना है, कभी लगता है कि कोई फर्क भी नहीं होगा होगा, और कभी लगता है कि ऐसा थोड़ा बहुत अगर मान के चलो, अगर जहाँ अपने को मान के चलो एकड़ में अगर दो हज़ार कैरेट या पच्चीस सौ कैरेट टूटना चाहिए, अगर वहाँ दो चार पाँच सौ कम भी निकल गया तो अब आदमी सोचता है कि चलो इधर तो एडजस्टमेंट हो गया ऐसा, उसका तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं।
हम्म। हाँ। अच्छा। हाँ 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 हाँ, सही सही। अच्छा, जैसे मान लीजिए चलो ठीक है, उत्पादन हम टमाटर में वो हाई यील्ड वाली फसल है वो भी।
खासकर टमाटर, हाँ दूसरी फसलों में बल्कि दिक्कत होती है, जैसे हाँ जैसे शिमला हो गया अपना, शिमला में थोड़ी दिक्कत होती है।
हाँ। अच्छा, नहीं कर सकते।
हाँ नहीं, पिछली बार मैंने किया था वो डेढ़ एकड़ में तो ककड़ी दो क्रॉप निकाल के शिमला लगाया था, वहाँ मजा नहीं आया उतना उतना अच्छा।
अच्छा। हाँ हाँ, तो मज़ा नहीं आया क्योंकि वो भी हाई यील्ड वाली फसल है ना, टमाटर उतना फर्क नहीं पड़ता।
हाँ हाँ टमाटर में उतना ज़्यादा नहीं आता। हाँ
अच्छा, जैसे आप खीरे को निकाले अपन ने, खीरे को निकालने के बाद बेसल डोज कैसे इसमें देते हैं फिर?
जी जी
देते हैं क्या फिर वैसे ही कर देते हैं अपन?
नहीं यार, अभी तो वैसे ही कर देते हैं, फिर बेसल में डी ए पी वगैरह वो दोनों पौधों के बीच में थोड़ा सा होल करके फिर और रख देते हैं,
हाँ, होल करके उसको रख देते हैं, तो ये नेक्स्ट फसल यानी टमाटर के लिए हो जाती है।
टमाटर के लिए हो जाता
अच्छा, अभी खीरे की फसल में जैसे आपने शुरुआत अगर आप देखें हम तो सबसे पहले हम बेड बनाएंगे, बेड बनाने के बाद जैसे बेसल डोज की हम बात करें तो बेसल डोज में क्या लेते हैं हमारे?
है जी। हाँ सुपर दानेदार हो गई, जिंक डी ए पी
हम्म, डी ए पी लगभग कितना लेते हैं अपन?
तो कम से कम एक बोरी तो भी डालना चाहिए, एक बोरी डी ए पी, दो बोरी अपनी सुपर, पोटास अपने पर एकड़ में पच्चीस किलो ले लेते हैं हम, जिंक ले लेते हैं पाँच दस किलो जिंक ले लेते हैं, बस बस बेड में डाल दी, बेड बन जाती, मल्चिंग कर दी है,
डी ए पी एक बोरा हो गया और दो बोरी सुपर हो गई, पच्चीस के जी हो गया। अच्छा, पाँच से दस किलो बाकी बस उसको लेके बेड में डाल दी, फिर एक बार फिर रेजर चलाए तो बेड बन जाती है अपनी। इस बार फिर मल्चिंग कर दी अपन। सही है। दोस्तों, हमने इस वीडियो पर आपको खीरे की खेती के बारे में जानकारी देने की कोशिश की है और एक ऐसे किसान से आपको मिलवाया है जो कि लगभग पच्चीस एकड़ पर सिर्फ खीरे की फसल ले रहे हैं। आगे भी दूसरी फसलों को ये लेंगे, इसी ज़मीन पर लेंगे। जैसा कि लोगों के मन में भ्रम रहता है कि यार इसी ज़मीन पर अगर हम दो फसल लेते हैं तो हमें उत्पादन में फ़र्क पड़ता है, लेकिन जितना मान लीजिए फ़र्क पड़ता भी होगा तो उससे ज़्यादा कहीं उसको लाभ मिलता है, है ना।
लाभ मिल जाता है।
ये किसान का अपना अनुभव है और ये लगभग पाँच से सात साल से कम से कम सब्जी की खेती कर रहे हैं मेरे अंदाज से।
हाँ जी जी
मैं पहले से परिचित हूँ इनसे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कम से कम पाँच से सात साल तो होंगे और इतने सालों का अनुभव जो है काफ़ी होता है।
हाँ सात साल लगभग हो गए।
यदि जिसको सब्जी की खेती अगर करना आता है तो वो इतने सालों तक टिकता है, और नहीं तो एक से दो सालों में तो वो बैठ जाता है घर में।
जी जी मेरी स्टार्टिंग में हुई थी जो, वो आधा एकड़ से हुई थी, वो सामने वो पोल्ट्री फार्म देख रहे हैं ना, वहाँ से आधा एकड़ से स्टार्टिंग किया था मतलब, और एक साल मतलब फिर एक साल में ही तो उसको सीधा पाँच पाँच से फिर सीधा आज अभी मतलब, और मेरा बल्कि टोटल अभी दस दस एकड़ और बना के अभी नया फार्म बना है, वो सिर्फ शिमला के लिए रखा हुआ है, मतलब पैंतीस एकड़ हो गया है अभी।
हाँ। अच्छा। हाँ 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 हाँ। शिमला की खेती पर सबसे जो महत्वपूर्ण जो अगर बात कहें हम तो वो यही है एक तो आपको खर्चों को बचाना पड़ेगा और दूसरा आपको समय के पकड़ के चलना है।
समझ
समय आपका यदि सोइंग का बढ़िया है, हार्वेस्टिंग का बढ़िया है, तो आपका उत्पादन अच्छा आएगा और आपको मार्केट पर रेट भी बढ़िया मिलेंगे। और यदि मार्केट पर आपको रेट बढ़िया मिलेंगे तो आप दो पैसे कमाएंगे और आगे भी उन्नति करेंगे। हमारा इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि हम आपको बता पाएँ कि कैसे आप जो है खीरे की खेती कर कर लाखों कमा सकते हैं। और ये कमाना कठिन नहीं है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यही है कि आपको सबसे पहले वैरायटी का चयन आपको करके आना चाहिए, दूसरा समय का चयन करके आते आना चाहिए आपको, और इसके बाद फिर आपकी हार्वेस्टिंग बढ़िया आती है। सारी चीज़ मेंटेन करने के बाद, और सबसे ज़रूरी बात यह है कि स्टेकिंग आपको बरसात के समय पर कम से कम करनी होगी।
मजबूती से।
ये सारी चीज़ें यदि आप करते हैं तो आप खीरे की खेती पर अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं और खीरे के बाद आप फिर टमाटर की फसल भी लगाकर अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं और भाई साहब आपका भी धन्यवाद इस वीडियो पर बने रहने के लिए, और आपने जो समय निकाला, कीमती समय था आपका, लेकिन फिर भी आपने हमारे लिए समय निकाला, इसलिए आपको धन्यवाद।
जी जी जी। अरे हमारा कहेगा आपका कीमती समय आप जो हमारे लिए आए मान के चलिए, सही है नहीं?
अरे नहीं नहीं ठीक है, हम भी किसान हैं और आप भी एक किसान हैं और हम एक दूसरे को पहले से जानते भी हैं। तो हमने यही दर्शाने की कोशिश की है कि यदि आप लगन से काम करते हैं और समय को पकड़ कर चलते हैं तो आपको मुनाफा कमाने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों आज की वीडियो पर इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।